गुड इवनिंग क्लास इलेवन ट्वेल्थ की प्यारे बच्चों, आज हम लोग चलेंगे जो हम लोग का Grammar में Section B Writing Section चल रहा है और Writing Section में जो हम लोग का 10 महत्वपूर्ण आर्टिकल की श्रृंखला चल रही है, उसमें आज हम लोग आर्टिकल नंबर 5 देखेंगे, मीन्स पांचवें आर्टिकल को करेंगे। और आज की आर्टिकल की टॉपिक है Dowry System मीन्स दहेज प्रथा। और ये आर्टिकल आपका यूपी बोर्ड 2022 के ई सेट में आया हुआ आर्टिकल है। और इस 10 महत्वपूर्ण आर्टिकल की श्रृंखला से आपकी बोर्ड परीक्षा में 10 नंबर पक्के होने वाले हैं। तो इसलिए जितनी भी क्लासेस आपको दी जा रही हैं, आप हर एक क्लास को अटेंड करोगे, किसी भी क्लास को आप मिस नहीं करोगे। और अभी तक आपकी आर्टिकल की 4 क्लास हो चुकी है, ये आपकी 5वीं क्लास है और इसके साथ साथ आपका रीडिंग सेक्शन भी पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है। तो यदि इनमें से आपका कुछ भी छूटा हो तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, चैनल की प्लेलिस्ट में जाएंगे तो वहां पर आपको Class-11 12th की Grammar की नए सेशन की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, जिसमें अब तक जितनी क्लासेस चली हुई हैं सारी क्लासेस एक शेड्यूल वाइज लगी हुई हैं। तो जहां से भी आपका छूटा हो आप वहां से देख करके पूरा कर सकते हैं। और ये class free plus paid batch दोनों बच्चों के लिए कंबाइंड क्लास है। जैसा कि इस समय सभी बच्चों को पता है कि शाम 7:30 बजे दोनों बच्चों की कंबाइंड क्लासेस लगातार चल रही हैं। और पेड क्लास के बच्चे ध्यान देंगे, इसका पीडीएफ आपको क्लास के तुरंत बाद पेड क्लास के ग्रुप में प्रोवाइड कर दिया जाएगा, तो इसलिए पेड क्लास के बच्चे पीडीएफ के लिए बिल्कुल परेशान नहीं होंगे। अब जल्दी से हम लोग आज की क्लास से कनेक्ट होते हैं। तो क्लास पे चलने से पहले जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और Class-11 12th के हर एक बच्चे तक वीडियो को शेयर कर दें। अब यार जी यहाँ पर देखिए आपका जो है Article 5 Dowry System लिखा गया है और आपको पता है इस समय आपका यूपी बोर्ड 2022 के ई सेट के आर्टिकल को करा रहे हैं। और इस सेट के आप इस सेट में आपके 3 आर्टिकल आए हुए थे, जिनमें से आपको बोर्ड परीक्षा में एक आर्टिकल कराना, अ, करना था और इसमें आपका एक आर्टिकल आपको करा भी चुके हैं। जो आपका पहला आर्टिकल है your vision in life, इसे आपको इसके पहले वाली क्लास में करा चुके हैं। और आज की क्लास में आपका होगा जो दूसरा आर्टिकल इसमें दिए हुए हैं Dowry System, आज हम लोग इसे कराने वाले हैं। और भैया ये Dowry System कैसे अन्य वर्षों में आया हुआ था आर्टिकल, यहाँ पर देखिए आपका लिखा गया है। यही Dowry System आपका 2013 में भी आया हुआ आर्टिकल था, तब कैसे करके आया हुआ है, इविल्स ऑफ Dowry System करके आया हुआ है। ये आपका 2013 के जीबी सेट में आया था। और यही आर्टिकल आवर सोशल इविल्स करके 2013 के जीसी सेट में आया हुआ था। और यही आर्टिकल आपका दी इविल्स ऑफ डाउरी करके 2018 के बीएक्स सेट में आया हुआ था। और ये 2022 के ई सेट में कैसे आया हुआ है, Dowry System करके आया था है। और प्यारे 2022 के सभी सेटों का सभी आर्टिकल क्यों करा रहे हैं, आपको पता है, क्योंकि पेपर में बार-बार आर्टिकल रिपीट होते हैं।
इसलिए आपको 2022 क्योंकि जो है नए पैटर्न पे आपका एग्जाम हुआ था, उसके पहले आपका एसे, इसका आर्टिकल नाम नहीं होता था, एसे हुआ करता था, तो इसलिए एसे आता था। लेकिन आर्टिकल के आधार पर जो आपकी बोर्ड परीक्षा हुई है, केवल 2022 की बोर्ड परीक्षा हुई है, तो इसलिए 2022 के सभी आर्टिकल को करा दे रहे हैं। जो भी आपके 6 सेट हुए थे, 6 सेट में 3-3 आर्टिकल मतलब 18 आर्टिकल हैं, सभी आपको आर्टिकल करा देंगे, ताकि आपके बोर्ड परीक्षा में कहीं से भी अगर ये रिपीट हो रहा है तो कहीं से भी आए आप आसानी से कर ले जाओगे। और रिपीट आप देख रहे होगे किस तरह से आपकी बोर्ड परीक्षा में रिपीट होता है, तो इसलिए इस बार की भी बोर्ड परीक्षा में रिपीट होगा, आप लोग बिल्कुल इसके लिए परेशान नहीं होंगे। अब जल्दी से हम लोग टॉपिक से कनेक्ट होते हैं। यहाँ पर देखिए आपका जो है आज की टॉपिक है Dowry System. अब इस पे हम लोग आर्टिकल देखेंगे। अब भैया पहले समझो कि आप आर्टिकल कैसे लिखते हैं। आपको बताए हुए आप एक हेडिंग वाइज आर्टिकल लिख सकते हैं, एक आप विदाउट हेडिंग वाइज लिख सकते हैं। तो यहाँ पर जो आज हमने आर्टिकल लिखे हुए हैं ये विदाउट हेडिंग वाइज है, इसमें कोई हेडिंग नहीं है। और ऐसे अगर आप लिख रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आपको ऐसे में हेडिंग डालना जरूरी होता है। और जो अगर आप आर्टिकल में हेडिंग नहीं डाल रहे हो तो बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं है। कुछ बच्चे परेशान हो जाते हैं, कहते हैं कि सर जी हेडिंग रहना जरूरी होता है आर्टिकल में। भैया ऐसा कोई कुछ नहीं है, आपका हेडिंग जो है ऐसे में रहना जरूरी होता है, आर्टिकल में कोई जरूरी नहीं। बस आप पैराग्राफ चेंज करना जानते रहो, क्योंकि एक जो है आपका अगर टॉपिक कंप्लीट हो रहा है तो उसके बाद आपको पैराग्राफ चेंज करना होता है। यहाँ पर देखिए जैसे हमने ऊपर पैराग्राफ आपको चेंज किए हुए हैं और पैराग्राफ चेंज करना हमने आपको सिखाए हुए भी हैं, तो भैया उस चीज का बस आपको ज्ञान होना चाहिए। उसके बाद आप इस तरह से आर्टिकल लिख रहे हैं, बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं है। अब चलते हैं हम लोग इस आर्टिकल पे चर्चा करते हैं Dowry System पर। अब Dowry System में हम पहले क्या लिखेंगे, पहले हम इंट्रोडक्शन का लिखेंगे, मतलब इसका जो है विवाह के बारे में थोड़ा सा परिचय देंगे, उसके बाद इस दहेज प्रथा के बारे में थोड़ा सा परिचय देंगे, उसके बाद आपका ये इंट्रोडक्शन वाला सेक्शन कंप्लीट हो जाएगा। और इंट्रोडक्शन का सेक्शन जैसे कंप्लीट होगा उसके बाद इस दहेज प्रथा की बुराइयों के बारे में बताएँगे कि किस तरह से दहेज प्रथा समाज के लिए एक बुराई है। इससे जो है जो दुल्हन के परिवार के लोग होते हैं, जो उसके पिता होते हैं, उनकी आर्थिक स्थिति कैसे खराब हो जाती है, बेटियाँ लोग पैदा नहीं करना चाहते हैं, इन सारी चीज़ों के बारे में हम आपका दूसरे तीसरे पैराग्राफ में क्या करेंगे, चर्चा करेंगे। और उसके बाद आपको कंक्लूजिंग नोट से जो है कंप्लीट करना है। आपको इस आर्टिकल को कैसे कंप्लीट करना है, कंक्लूजिंग नोट से एक आप अपने विचार लिख देना कि कैसे इसे कंट्रोल किया जा सकता है, आपके विचार क्या हैं, उन सारी चीजों के बारे में थोड़ा सा कंक्लूजन लिख देना, आपका जो है ये आर्टिकल कंप्लीट हो जाएगा। तो भैया अब जल्दी से देखते हैं हमने इस आर्टिकल में क्या लिखे हुए हैं। और प्यारे एकदम बेहतरीन आर्टिकल करा रहे हैं, आपको कहीं पर कोई दिक्कत नहीं होगी और इससे शानदार आर्टिकल आपको कहीं पर नहीं मिलेगा। तो इसलिए जितनी क्लासेस इस समय चल रही हैं, कोई भी क्लास छूटनी नहीं चाहिए, सारी क्लासेस इंपॉर्टेंट हैं। समझ सकते हो कि क्लास की अहमियत क्या है और इसी वजह से जो है यूट्यूब पर भी इन क्लासेस के कर दिए हुए हैं ताकि किसी बच्चों को ज़्यादा नुकसान ना हो। तो भैया इसलिए क्लास की अहमियत को समझिएगा, सभी बच्चों तक क्लास ट्वेल्थ की जो बच्चे बोर्ड परीक्षा देने वाले हैं सभी बच्चे तक आप वीडियो को पहुंचा देंगे, ये आपकी जिम्मेदारी है प्यारे। अब देखिए इसमें हमने क्या लिखे हुए हैं, ये आपका इंट्रोडक्शन वाला सेक्शन पहले चल रहा है। इसमें देखिए हमने लिखे हुए हैं it is well said, well means होता है सही ही, सेड मीन्स कहा गया है, यह सही ही कहा गया है दैट मैरिज इन इंडिया, कि विवाह भारत में इज नॉट अ यूनियन, एक मिलन नहीं है, केवल एक मिलन नहीं है, बिटवीन टू पीपल मीन्स केवल दो लोगों के बीच में। मतलब जो है यह सही ही कहा गया है कि भारत में विवाह केवल दो लोगों के बीच मिलन नहीं है, बट मीन्स लेकिन a union between two families, यह दो परिवारों का मिलन होता है, संग्रह होता है। मतलब जो है यह सही ही कहा गया है कि विवाह केवल दो जो है, अ, दो लोगों का मिलन नहीं होता है, यह दो परिवारों का भी मिलन होता है। अब भैया दो लोगों का मिल-, मिलन मतलब पति पत्नी का, ये जरूरी, ये केवल ये नहीं कहा गया कि पति पत्नी मिल गए बस विवाह हो गया। इसमें प्यारे दो परिवार मिलते हैं, दोनों परिवार एक दूसरे के जो है सुख दुख में भागी बनते हैं, तो यही आपका जो है विवाह की खासियत हो गई। तो वही चीज इस शुरुआत की लाइन में हमने लिखे हुए हैं, इट इज वेल सेड, यह सही कहा गया है that marriage in India means विवाह भारत में इज नॉट अ यूनियन, एक मिलन नहीं है, बिटवीन टू पीपल, टू पीपल केवल दो लोगों के बीच में मिलन नहीं है, but a union between two families, लेकिन यह दो परिवारों का मिलन होता है। अब आगे देखिए, आगे क्या लिखे हुए हैं, दिस मेक्स, यह बनाता है marriage a very happy occasion, means यह जो है विवाह को एक प्रसन्न जो है अवसर में परिवर्तित कर देता है, और यह विवाह को एक प्रसन्न अवसर में परिवर्तित कर देता है या फिर बना देता है, विवाह को एक प्रसन्न जो है एक हैप्पी, अ, ओकेजन अवसर में बदल देता है। एंड मैटर ऑफ प्राइड, और गर्व का एक मामला बना देता है। फॉर दी पीपल मीन्स लोगों के लिए, और लोगों के लिए विवाह क्या है, एक गर्व का मामला है। अर्थात जो है विवाह को लोग बड़े गर्व के रूप में करते हैं, गर्व के रूप में करते हैं, तभी तो जो है दुल्हन को लेने के लिए एकदम बाजा वाजा के साथ जाते हैं सब, ठीक है। तो वही चीज आपका इसमें लिखे हुए हैं। अब आगे देखिए, आगे क्या लिखे हुए हैं, यहाँ से इंपॉर्टेंट लाइन आपकी शुरू होती है। अभी तो विवाह के बारे में थोड़ा सा इंट्रो हो गया, अब आगे यहाँ से देखिए आपका मेन लाइन है, बट मीन्स लेकिन due to dowry system means इस दहेज प्रथा की वजह से, लेकिन इस दहेज प्रथा की वजह से जो है not a day passes, कोई दिन नहीं बीतता है। Not a day passes means कोई भी एक दिन नहीं बीतता है। When we do not read, जब हम नहीं सुनते हैं, in the daily newspapers means जो है प्रतिदिन के अखबारों में, जब हम प्रतिदिन के अखबारों में यह नहीं पढ़ते केसेस ऑफ सुसाइड्स मतलब जो है आत्महत्या के मामलों को नहीं पढ़ते, मतलब कोई दिन ऐसा नहीं बीतता है कि Dowry System की वजह से हम न पढ़ते हों कि जो है अखबारों में न पढ़ते हों कि कोई जो है मामला आत्महत्या का मामला, आर ब्राइड बर्निंग या फिर दुल्हन को जला दिया जाता है in various parts of the country, of the country means जो है देश के विभिन्न भागों में, देश के विभिन्न भागों में कोई भी दिन ऐसा नहीं बीतता है कि हम अखबारों में जो है किसी दुल्हन के जलाने या फिर जो है किसी दुल्हन के सुसाइड करने की खबरों को ना पढ़ते हों। अब आगे देखिए, आगे क्या लिखे हुए हैं। The whole thing is so shameful, ये सारी चीज़ें बहुत शेमफुल है, मतलब शर्मनाक हैं, शर्मनाक हैं, ये सारी चीज़ें बहुत शर्मनाक हैं। अर्थात जो दुल्हन सुसाइड करती हैं और जो है ये जो आत्म जो है किलिंग हो रही है, जो है, आ, जो है, आ, दहेज के लिए जो है दुल्हन को मार दिया जा रहा है, ये सारी चीज़ें क्या हैं, एक जो है शेमफुल है, मीन्स शर्मनाक हैं, बहुत शर्मनाक हैं। तो वही चीज़ है, the whole thing is so shameful, ये सारी चीज़ें बहुत शर्मनाक हैं। But is very much a reality today, लेकिन ये आज की वास्तविकता है। ये सारी चीज़ें, ये सही बात है कि बहुत शर्मनाक हैं, लेकिन आज की क्या है, वास्तविकता है, रियलिटी है। तो भैया ये हो गया आपका इंट्रो वाला पॉइंट हो गया। आपने इंट्रो वाले में देखिए कैसे हमने लिखे हुए हैं। पहले हमने थोड़ा सा किसके बारे में लिखी, विवाह के बारे में, विवाह से हमने तुरंत जोड़ दिया, इसको किससे जोड़ दिया, आपका जो है ये Dowry System से जोड़ दिया। Dowry System किस तरह से समाज के लिए, अ, जो है नुकसानदायक है, खतरनाक है, उसके बारे में जो है हमने लिख दिया, थोड़ा सा इससे जोड़ दिया, तो आपको इंट्रो में पता चल गया Dowry System से की वजह से, अ, Dowry System के बारे में। अब जो है आगे चलते हैं, आगे हम लोग किसके बारे में देखेंगे कि इससे क्या प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही है। अगले पैराग्राफ में देखिए लिखे हुए हैं। अगला पैराग्राफ यहाँ से देखिए आपका है पुअर पेरेंट्स मीन्स गरीब माँ बाप, पुअर पेरेंट्स मीन्स हो जाएगा गरीब माँ बाप, do not get any groom means कोई दुल्हा नहीं प्राप्त करते हैं, मीन्स उन्हें कोई दुल्हा ही नहीं मिलता है। ग्रूम मीन्स हो जाएगा दुल्हा, मतलब गरीब माँ बाप को कोई दुल्हा ही नहीं मिलता है। Who will marry their daughter, जो उनकी पुत्री से विवाह कर सके, विदाउट टेकिंग डाउरी मीन्स बिना दहेज लिए, मतलब गरीब माँ बाप जो है कोई ऐसा दुल्हा ही उन्हें नहीं मिलता है जो उनकी बेटी से बिना दहेज लिए क्या करे, विवाह करे। तो वही चीज़ यहाँ पर दिए हुए हैं।
They have to take marriage loans, उन्हें विवाह का लोन्स लेना पड़ता है, ऋण लेना पड़ता है, कर्जा लेना पड़ता है। विवाह के लिए आपने देखा होगा, आपके जो है अगर जो गरीब बच्चे होंगे उन्हें पता होगा कि आपके जो है माता पिता कभी-कभी लोन भी ले लेते हैं अपनी बेटी की विवाह के लिए। तो इसलिए समझ सकते हो कि एक बाप के ऊपर क्या जिम्मेदारी होती है अपनी बेटी की। तो वो चीज़ इसमें दिखाए हुए हैं। हालांकि बहुत भयंकर, बहुत कुरीति है इस समाज की। इन सारी चीज़ों को जो है पूरी तरह से हटाया जाना चाहिए। इसी वजह से बेटियों की जो है गर्भ में ही हत्या कर दी जाती है, ताकि जो है गरीब माँ बाप के लिए वो बोझ न बन सके। तो ये मेंटलिटी की इसीलिए जो है आपका सेक्स रेशियो आप चेक करोगे, महिलाएं कम होती हैं, लड़कियां कम इसीलिए होती हैं क्योंकि इस तरह की मेंटलिटी लोगों की है। ये दहेज तो इस तरह से कर देना चाहिए भाई, गलत तो पूरी तरह से है। अब गलत कैसे है, आप किसी बाप की बेटी को भी ले रहे हो और बेटी के साथ साथ आप जो है उसके घर के सामानों को भी ले रहे हो, उससे अच्छा खासा दहेज भी ले रहे हो। ये तो भैया जो है वही हो जाएगा, उल्टा चोर, जो उल्टा चोर कोतवाल को डांटे वाला मैटर हो जाएगा। एक तो हम ले रहे हैं आपसे, आपकी बिटिया ले रहे हैं, उसके बाद दहेज भी, मतलब जो है ये तो कुछ उल्टा हो जाएगा। तो भैया ये जो है इसे कर देना चाहिए कि लड़के वालों को दहेज देना चाहिए, ताकि जो है आगे ये सारी बुराइयां ना हों, ये सारी जो बुराइयां होती हैं इससे बुराइयां जो है बचा जा सके। तो ये सारी चीज़ें होनी चाहिए। आगे देखिए हमने लिखे हुए हैं, आगे देखिए आपका आगे क्या है, ठीक है। तो हाँ, they have to take marriage loans, उन्हें जो है विवाह के ऋण लेने पड़ते हैं, कर्ज लेने पड़ते हैं, to get their daughter married, अपनी बेटी का विवाह करने के लिए, उन्हें अपनी बेटी का विवाह करने के लिए मैरिज लोन्स लेने पड़ते हैं, अर्थात विवाह के लिए कर्ज लेने पड़ते हैं। आगे देखिए, डाउरी इज बिकमिंग मीन्स ये दहेज हो चुका है, अ नाइटमेयर मीन्स एक बुरा सपना हो चुका है, एक डरावना सपना हो चुका है, फॉर वुमेन मीन्स स्त्रियों के लिए, मीन्स ये दहेज जो है स्त्रियों के लिए एक बुरा सपना हो चुका है। The case of infanticide, the case means मामला, ऑफ इन्फेंटिसाइड, इन्फेंटिसाइड मीन्स होता है शिशु हत्या। जब छोटे बच्चे होते हैं, बच्चे में ही उसे मार डालना, वही होता है इन्फेंटिसाइड होता है। इसे आपने वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में भी पढ़ा होगा। तो वही है आपका कि आपका क्या है, दी केसेस ऑफ इन्फेंटिसाइड मतलब शिशु हत्या के मामले, आर आर आगे क्या है, आर, हाँ, आर इंक्रीजिंग मीन्स बढ़ रहे हैं। शिशु हत्या के मामले लगातार क्या हो रहे हैं, बढ़ रहे हैं। और शिशु हत्या में किसकी हत्या की जाती है, लड़कियों की हत्या कर दी जाती है। बच्चियां जब पैदा होती है तो उन्हें बचपन में ही मार दिया जाता है। तो वही चीज़ है कि ये शिशु हत्या इंक्रीजिंग हो रहा है, बढ़ रहा है। आपने कभी सुना होगा कि पेपर में अगर आप न्यूज़पेपर पढ़ते होंगे, रोज़ आप ऐसे मामले को खबर को सुनते होंगे कि जो है बेटी पैदा हुई उसे जंगल झाड़ियों में फेंक दिए माता माता पिता, इस तरह से जो है उसे ट्रेन में की बोगी में ही छोड़ दिए। तो इस तरह से भी काफ़ी मामले आते हैं। तो वही चीज़ आपका है।
Poor parents do not have any other option, मतलब गरीब माँ बाप के पास इसके अलावा कोई विकल्प ही नहीं होता है। तो ये पुअर पेरेंट्स, पेरेंट्स गरीब माँ बाप, do not have any other option, उनके पास ऐसा कोई विकल्प ही नहीं होता है। भाई जानते हैं कि हम गरीब हैं, कैसे जो है बेटी के जो है विवाह में 10 लाख खर्चा कर पाएंगे, तो उनकी मजबूरी हो जाती है इस तरह से करना। इसलिए हमने कहा ना इसका सबसे बढ़िया सोल्यूशन है कि लड़के वाले दहेज देना, तो बेटी कभी भारी भारी मतलब बोझ नहीं महसूस होगी, तब जो है ये सारे मामले ही पूरी तरह से खत्म हो जानी चाहिए। ये नियमता जो है इस तरह से इसको नियमता कानूनन लागू कर दिया जाना चाहिए कि लड़के दहेज देंगे लड़कियों को, तो ये कानूनन लागू हो जाएगा। तो ये जो है ये, ये आपका जो है इन्फेंटिसाइड, ये सारी चीज़ें दहेज वाले मामले ही खत्म हो जाएंगे। मतलब बच्चियों को फिर कोई दिक्कत नहीं होगी, जो सेक्स रेशियो जो है गड़बड़ है ये भी सही हो जाएगा, सारी चीज़ें सही हो जाएंगी। आगे देखिए आगे क्या है, आगे देखिए प्याची आपका लिखे हुए हैं, हाँ poor parents do not have any other option, गरीब माँ बाप के पास कोई विकल्प ही नहीं होता है। इट इज़ वेरी क्लियर, यह बहुत स्पष्ट होता है, that dowry is creating violence, कि यह दहेज प्रथा क्या क्रिएट कर रहा है, क्या उत्पन्न कर रहा है, अब वायलेंस में से एक हिंसा उत्पन्न कर रहा है। यह बिल्कुल स्पष्ट है कि दहेज प्रथा हिंसा उत्पन्न कर रहा है। ग्रूम्स पेरेंट्स आर मिसयूजिंग, जो दुल्हा के माँ बाप होते हैं, ग्रूम्स पेरेंट्स में हो जाएगा दुल्हे के माँ बाप, दुल्हे के माँ बाप आर मिसयूजिंग मीन्स गलत उपयोग कर रहे हैं। दिस प्योर ट्रेडिशन मीन्स इस पवित्र बंधन को, मीन्स इस पवित्र बंधन का गलत उपयोग कर रहे हैं, मिसयूज कर रहे हैं दुल्हे के माँ बाप, मतलब दुल्हे के माँ बाप इस पवित्र बंधन को मिसयूज कर रहे हैं। दे फोर्सफुली, फोर्सफुली मीन्स हो जाएगा जबरदस्ती, दृढ़तापूर्वक। दे फोर्सफुली वे जबरदस्ती, आस्क मीन्स कहते हैं, फॉर डाउरी मीन्स दहेज के लिए, मतलब दुल्हे के माँ बाप जो है जबरदस्ती दहेज के लिए कहते हैं, और थ्रीटेंस या फिर धमकी देते हैं, टू कॉल ऑफ मीन्स तोड़ने के लिए, दी वेडिंग मीन्स विवाह, मीन्स धमकी देते हैं कि या तो आप जो है क्या करिए दहेज दीजिए, नहीं तो हम विवाह को ही क्या कर देंगे, तोड़ देंगे, अर्थात जो है इस शादी के बंधन को ही हम तोड़ देंगे। तो वही चीज इसमें हो गया। आगे देखिए, इट इज आल्सो ऑब्जर्व्ड, यह भी जो है देखा गया है, ऑब्जर्व्ड मीन्स हो जाएगा देखा जाना, ये भी ऑब्जर्व किया गया, देखा गया है, इन लार्ज स्टेट, बड़ी जो है, बड़ी जो है स्टेट में, दैट ब्राइड्स आर टॉर्चर्ड, बड़े बड़े शहरों में क्या होता है, ब्राइड्स मीन्स हो जाएगा दुल्हन, आर टॉर्चर्ड मीन्स उन्हें सताया जाता है, प्रताड़ित किया जाता है। बड़े बड़े शहरों में भी देखा गया है कि दुल्हन को प्रताड़ित किया जाता है, फॉर डाउरी मीन्स दहेज के लिए, इवन आफ्टर मैरिज मीन्स विवाह के बाद भी, मतलब जो है बड़े शहरों में ये भी देखा गया है कि दुल्हन को जो है विवाह के बाद भी दहेज के लिए क्या किया जाता है, प्रताड़ित किया जाता है। भाई ये बिल्कुल सही बात है, इसमें कोई जो है गलत बातें नहीं लिखी हुई है, सारी हकीकत है इस समय की, एकदम करंट टाइम की बिल्कुल हकीकत वाली बातें हैं। आगे देखिए आगे क्या है, and torture is just one part, और ये प्रताड़ित करना तो केवल एक भाग है, ऑफ दी, uh, स्टोरी, इस कहानी का केवल एक भाग है और प्रताड़ित करना तो इस कहानी का केवल एक छोटा सा भाग है। They are harass, harass, harassed, उन्हें परेशान भी किया जाता है। हैरेस्ड मीन्स हो जाएगा परेशान करना, उन्हें परेशान किया जाता है। एंड इंसल्टेड और अपमानित किया जाता है। टू दी, uh, हाँ, कहाँ गया, हाँ, इंसल्टेड और उन्हें अपमानित किया जाता है। टू दी वर्ज मीन्स की हद तक ऑफ their committing suicide, जब तक वे आत्महत्या न कर लें, और उन्हें उस हद तक प्रताड़ित किया जाता है जब तक जो है वे आत्महत्या न कर लें। अब समझ सकते हो कि किस तरह से जो है एक लड़की का जीवन होता है। तो भैया इसीलिए कहते हैं लड़की लोग जितना हमारी बात सुन रही हैं बढ़िया से पढ़ लेना, ताकि आप जिस घर में जाओ उस घर के लिए बोझ ना बनो। और अगर बोझ नहीं बनोगी, अपने डिसीजन तब खुद लोगी, आपकी हुकूमत तब चलेगी। तो इसलिए भैया बिटिया लोग अच्छे से पढ़ लेना, तनिको लापरवाही नहीं करना, ठीक है। आगे देखिए, आगे क्या है आपका, हाँ कमेटी, हाँ एंड आगे देखिए, uh, verge of their committing suicide, जब तक वे जो है सुसाइड नहीं कर लेती। And most, most horrifyingly means horrifyingly, and most horrifyingly means हो जाएगा और अत्यधिक भयावह बात यह है, हॉरिफाइंगली मीन्स हो जाएगा डरावनी, और अत्यधिक डरावनी बात यह है दे आर आल्सो मर्डर्ड, उनका मर्डर कर दिया जाता है, हत्या कर दिया जाता है। मीन्स सबसे भयावह बात तो ये है कि अगर वे सुसाइड नहीं कर रही हैं तो उनकी हत्या भी कर दी जाती है। तो यह दे आर आल्सो मर्डर्ड, उनकी हत्या भी कर दी जाती है। For not meeting the dowry demands, मतलब जो है ये दहेज की मांग की पूर्ति न होने पर, दहेज की मांग की पूर्ति न होने पर उनकी हत्या भी कर दी जाती है। तो भैया आपने देख लिया किस तरह से जो है ये दहेज का मामला जो है कितना खतरनाक है समाज के लिए। तो हमने दूसरे पैराग्राफ में इस चीज़ को दिखा दिए हुए हैं। अब चलते हैं देखिए तीसरे पैराग्राफ में हमने क्या दिखाए हुए हैं। यहाँ पर देखिए dowry is a complete injustice, मतलब ये दहेज पूरी तरह से इनजस्टिस है, अन्याय है। विथ वुमेन मीन्स स्त्रियों के साथ, मतलब ये दहेज स्त्रियों के साथ पूरी तरह से अन्याय है। And does not give women equal status, और यह स्त्रियों को बराबरी का स्थान नहीं प्रदान करता इन सोसाइटी में, समाज में, और यह समाज में स्त्रियों को बराबरी का स्थान नहीं प्रदान करता। Under the dowry prohibition act, मतलब जो है डाउरी मीन्स दहेज निवारण अधिनियम के अनुसार। अब प्रोहिबिशन मीन्स हो जाएगा, अ, जो है निवारण, एक्ट मीन्स हो जाएगा अधिनियम, मतलब जो है दहेज निवारण अधिनियम के अनुसार। अब इसके अनुसार क्या है, taking or giving dowry. Taking means लेना, गिविंग मीन्स देना, मतलब जो है लेना देना, डाउरी मीन्स दहेज, दहेज लेना देना इज अ क्राइम मीन्स क्या है, एक अपराध है। क्राइम मीन्स होता है अपराध, मतलब जो है दहेज निवारण अधिनियम के अनुसार दहेज लेना देना अपराध है एंड इलीगल और न्याय विरुद्ध है। इलीगल मीन्स हो जाएगा न्याय विरुद्ध, और यह न्याय विरुद्ध भी है। इफ यू सी समवन, यदि आप किसी को देखते हैं टेकिंग आर गिविंग डाउरी, मतलब जो है दहेज लेते हुए या फिर देते हुए, देन यू कैन लॉज, तब आप जो है दायर करा सकते हैं अ कंप्लेन मीन्स एक शिकायत, अगेंस्ट देम मीन्स उनके खिलाफ, तब आप उनके खिलाफ जो है एक शिकायत दायर करा सकते हैं, मतलब आपको दायर करा देना चाहिए। तो भैया ताकि जो है समाज जो है, अब ये तो हालांकि ये एक्ट है संविधान के जो है निवारण का, ये जो दहेज निवारण अधिनियम एक आता है, लेकिन कहाँ जो है फॉलो होता है, कानून का कभी फॉलो होता है, कभी अनुसरण होता है, कोई करता है? कहाँ दहेज बंद हो गया, कानून बन गया। बस कानून का पालन सही से करवाया जाना चाहिए, इस पे सरकार को स्ट्रिक्ट होना चाहिए, तब जो है कुछ होने वाला है। सरकार जिस दिन स्ट्रिक्ट हो जाएगी उस दिन सारी चीज़ें सुधर जाएंगी। लेकिन सरकार अपनी वोट बैंक की वजह से काहे को स्ट्रिक्ट हो कि उसको तो अपना वोट बैंक भी बनाना है कि जो है कि पुरुष वर्ग हमारा नाराज हो जाएगा, समाज की मान्यता को जो है सरकार हिंदू धर्म के खिलाफ हो जाएगा कि हिंदू धर्म के खिलाफ हम चल रहे हैं, तो भैया बहुत कुछ मामला हो जाएगा। तो इसलिए जो है इसके खिलाफ जो है कोई सरकार जो है हिम्मत नहीं कर पा रही इस कुरीति को दूर करने की। तो भैया ये हो गया, ये तो आपका सारी चीज़ों के बारे में हो गया। अब कंक्लूजिंग लाइन पे हम लोग चलते हैं, देखते हैं इसे कंक्लूड कैसे करते हैं, फाइनल में क्या लिखते हैं। यहाँ पर देखिए लिखे हुए हैं, the dowry system is a slur, means यह जो है दहेज प्रथा एक स्लर है, एक कलंक है ऑन ह्यूमैनिटी मीन्स मानवता पर। यह दहेज प्रथा मानवता पर क्या है, एक स्लर है, मीन्स जो है एक कलंक है। इट इज अ ब्लॉट, यह एक कलंक है on the fair name means सुंदर नाम पर of the Hindu society means Hindu समाज के सुंदर नाम पर भी यह कलंक है। ये हिंदू समाज के सुंदर नाम पर भी क्या है, कलंक है। एवरी एफर्ट मीन्स प्रत्येक को, एवरी एफर्ट्स मीन्स प्रत्येक प्रयास मस्ट बी मेड मीन्स किया जाना चाहिए, प्रत्येक प्रयास किया जाना चाहिए बाय ऑल कंसर्न्ड मतलब सभी संबंधित लोगों के द्वारा, मतलब सभी संबंधित लोगों के द्वारा प्रत्येक प्रयास किया जाना चाहिए टू इरेडिकेट मीन्स समाप्त करने के लिए दी इविल इस बुराई को एज अर्ली एज पॉसिबल जितना जल्दी संभव हो सके, और जैसे संबंधित लोगों के द्वारा इस बुराई को जितना जल्दी संभव हो सके उतना जल्दी इसे समाप्त किया जाना चाहिए या समाप्त किए जाने का प्रयास किया जाना चाहिए। तो भैया ये हो गया आपका बेहतरीन शानदार आर्टिकल हो गया।
इससे शानदार आपको आर्टिकल कहीं पर नहीं मिलेगा। इस आर्टिकल में हमने आपको हर एक चीज दिखा दिया, इस Dowry System के बारे में हम आपको हर एक चीज दिखा दिए ताकि कोई चीज आपका छूटने ना पाए। और इसी तरह से अगर आप बोर्ड परीक्षा में आर्टिकल लिख दे रहे हैं तो भैया 10 में 10 नंबर जो है एग्जामिनर देगा, एक का नंबर काटेगा नहीं। तो इस तरह से आप इसी तरह से बोर्ड परीक्षा में बना के लिखेंगे और आपको दिमाग में बनाए रखना है, 1.5 पेज के आसपास आपको लिखना है, ठीक है। तो भैया ये आज की क्लास हो गई और सभी प्यारे बच्चे एक बार वीडियो को लाइक कर दें, एक बार सभी प्यारे बच्चे वीडियो को लाइक कर दें और सभी बच्चों तक वीडियो को शेयर कर देंगे, इसमें कोई लापरवाही नहीं करेंगे। शेयर करने में, लाइक करने में भैया कोनो कोताही नहीं होनी चाहिए। ये सभी बच्चा लोग की जिम्मेदारी है। आपका कोई क्लास का साथी हो, स्कूल का हो, कोचिंग का हो, गर्लफ्रेंड हो, बॉयफ्रेंड हो, कौन हो, कुल को आपको क्या कर देना है, शेयर कर देना है। ये सभी बच्चा लोग से उम्मीद करते हैं। और भैया अब एक बार बता देते हैं पेड क्लास में एडमिशन कैसे लेंगे, बाकी उसके बाद क्लास की तरफ समाप्ति करेंगे। और पेड क्लास के बच्चे अब जा सकते हैं, अब केवल यूट्यूब के बच्चे रोकेंगे। तो भैया यहाँ पर जो है आपका पेड क्लास, और हाँ पेड क्लास वाले बच्चे आप परेशान ना होना, इस क्लास जैसे कंप्लीट होगी इसके 2 मिनट बाद आपको पीडीएफ प्रोवाइड कर दिया जाएगा, ठीक है। अब जो है पेड क्लास के बच्चे ध्यान दें, जो है पेड क्लास की जो है फैसिलिटीज़ यहाँ पर लिखा गया है, जो बच्चे एडमिशन लेना चाहते हैं। पेड क्लास में आपका इंग्लिश का कंप्लीट सिलेबस कराया जाएगा, means first paper plus grammar, और फर्स्ट पेपर कंप्लीट हो चुका है, Grammar की क्लासेस चल रही है, ये भी कंप्लीट होने वाली हैं। आपको क्लास का पीडीएफ प्रोवाइड किया जाता है, डाउट्स क्लासेस आपकी चलेंगी, टेस्ट आपका वीकली और मंथली होगा, मॉडल पेपर कराया जाएगा, मीन्स आपकी बोर्ड परीक्षा में किस प्रकार से क्वेश्चन पेपर आएगा उसका प्रैक्टिस आपको मॉडल पेपर के रूप में पहले से ही करा दिया जाएगा। और सबसे बड़ी बात, इस बार आपको रिवीजन सीरीज पेड क्लास के ग्रुप में देखने को मिलेगी। और इस पेड क्लास का टारगेट है आपको इंग्लिश में 100 आउट ऑफ 100 मार्क्स के लिए पूरी तरह से तैयार करना। और फीस केवल चार सौ निन्यानवे रुपये है, ये आपका पूरे सेशन के लिए है जब तक आपकी फाइनल बोर्ड परीक्षा नहीं हो जाती है। और आप पेमेंट कैसे करेंगे, आप गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम, भीम ऐप, इनमें से किसी भी माध्यम का प्रयोग करके आप पेमेंट कर सकते हैं। और अगर आप इनमें से किसी भी माध्यम का प्रयोग करके पेमेंट कर रहे हैं तो यहाँ पर जो आपको नंबर दिया गया है seven three nine two nine three seven one seven two करके जो आपको नंबर दिया गया है, इसी नंबर पर आपको पेमेंट करने हैं। अगर आप इनमें से किसी भी माध्यम का प्रयोग करके पेमेंट कर रहे हैं, या फिर आपको यहाँ पर जो है एक बैंक डिटेल दिया गया है, आप इस बैंक डिटेल का भी प्रयोग करके पेमेंट कर सकते हैं। या फिर आपको यहाँ पर कुछ क्यूआर कोड दिए गए हैं, आप इन क्यूआर कोड को स्कैन करके भी पेमेंट कर सकते हैं। और पेमेंट करने के बाद आपको पेमेंट का स्क्रीनशॉट लेना है, उस स्क्रीनशॉट को आपको इसी number seven three nine two nine three seven one seven two करके जो आपको नंबर दिया गया है, इसी नंबर पर स्क्रीनशॉट को व्हाट्सएप कर देने हैं। व्हाट्सएप करने के बाद आपको एक फॉर्म भेजा जाएगा, उस फॉर्म को आपको फिलअप करने होंगे। फॉर्म को फिलअप करने के बाद आपको 24 घंटे के अंदर ही पेड क्लास के ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा। बाकी प्यारे अगर कहीं पर भी कोई भी दिक्कत हो रही है तो आप इसी नंबर पर कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं, आपकी कॉल और व्हाट्सएप का रिप्लाई किया जाएगा। तो भैया ये पूरा एडमिशन प्रोसेस हो गया, उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। और जिन बच्चों को एडमिशन लेना हो तो आप अपना एडमिशन सुनिश्चित करा लेना। अभी तो शायद ऑफर चल रहा है तो आप लोग आप ऑफर का फ़ायदा उठा लेना, ठीक है। और उसके बाद जो है, हाँ, अब क्लास की समाप्ति करेंगे। जो बच्चे चैनल पे पहली बार आए थे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे और ध्यान देंगे खास करके क्लास ट्वेल्थ की हर एक बोर्ड परीक्षा देने वाले बच्चे तक आप वीडियो को शेयर कर देंगे। ये आपकी जिम्मेदारी है प्यारे, सभी बच्चों की जिम्मेदारी है, ठीक है। ये हो गया। बाकी जो है अब कुछ बेहतरीन लाइनों के साथ क्लास की समाप्ति करेंगे। कभी हारने का इरादा हो तो उन लोगों को याद कर लेना जिन्होंने कहा था तुमसे नहीं होगा। तो इसलिए प्यारे बच्चे, ताना मारने वाले बहुत सारे लोग हैं, तो उनको आपको, उनके लिए आपको अपने आप को सिद्ध करना पड़ेगा कि नहीं भैया जो है हम कुछ हैं, अपने आप में कुछ हैसियत रखते हैं। तो उस हैसियत बनाने के लिए आपको दिन रात मेहनत करने की आवश्यकता है। और आपकी हैसियत कैसे बनेगी? अगर आप बोर्ड परीक्षा के टॉपर बनते हैं, अपने ज़िले में स्थान प्राप्त करते हैं, अपने प्रदेश में स्थान प्राप्त करते हैं, तो लोग तब आपका लोहा मानेंगे। तो इसलिए भैया उम्मीद करते हैं हमारे सभी प्यारे जी जान से बोर्ड परीक्षा के लिए जुट जाएंगे। और इन्हीं उम्मीदों के साथ सेशन की समाप्ति करते हैं। मिलते हैं अगली क्लास के साथ, तब तक आप लोग अपना ध्यान रखें, अपने परिवार का ध्यान रखें। लव you all प्यारे बच्चों।